आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि दुःशील का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले दुःशील का अर्थ समझते हैं। दुःशील का अर्थ होता है बुरे आचरण वाला या अनैतिक, यानी कि जिसका आचरण या जिसका व्यवहार सही ना हो उसे हम दुःशील कहते हैं। तो दुःशील का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है सुशील, और सुशील का अर्थ होता है सभ्य, अच्छे आचरण वाला या सज्जन। तो आइए अब हम दुःशील और सुशील को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि दुःशील लोगों से दूर रहना ही बेहतर होता है, या फिर आप कह सकते हैं उसका दुःशील स्वभाव उसे दूसरों से अलग करता है, या फिर आप कह सकते हैं कि सुशील व्यक्ति हमेशा दूसरों की मदद करता है, या फिर आप कह सकते हैं कि उसके सुशील स्वभाव के कारण सभी लोग उससे प्रभावित होते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।